हेलो डियर, मैं भूतेश आपका इस वीडियो के अंदर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो भाई काफ़ी कैंडिडेट्स के घर में या फिर उनके मन में खुशी का माहौल होगा और बहुत सारे कैंडिडेट्स दुखी भी होंगे और दुखी होना बनता भी है, ठीक है। तो उन सारी चीज़ों को लेकर बात करेंगे हम। SSC CGL 2022 का रिजल्ट कल रात को एसएससी ने निकाल दिया है, ठीक है। तो किन किन चीज़ों की हम बात करेंगे, हम बात करेंगे कि भैया Selected candidate के बारे में बात करूंगा मैं, कुछ नॉन Selected candidate के बारे में बात करूंगा, High cut off क्यों गई है, क्या क्या पॉसिबल उसकी वजह हो सकती हैं, किन किन वजह ने कितना रोल प्ले किया, ये बात करेंगे। और कॉमन मिस्टेक्स जो भी नॉन Selected candidates की हों या फिर Selected candidates की हों, जिनसे वो थोड़ा सा और स्कोर इंप्रूव कर सकते थे, ठीक है। कुछ ज़रूरी बातें जो इस वक्त आपको सुननी चाहिए, जल्दी जल्दी मिनिमम टाइम में मैं ख़त्म करने की कोशिश करूँगा, ठीक है मेरे भाई। तो सबसे पहले जो Selected candidates हैं, तो भाई ये तो है ही, देखो कट ऑफ हमारी सोच से, मतलब जो एक्सपेक्ट कर रहे थे या फिर नॉर्मली जो सोच रहे थे कि इतनी जानी चाहिए, उससे लगभग 20 मार्क्स के करीब ऊपर गई है। उस रीज़न को भी हम देखेंगे। बट जो भी गई है छत्तीस हज़ार कैंडिडेट, छत्तीस हज़ार एक कैंडिडेट टू बी एग्जैक्ट, वो इस Final result में सेलेक्ट हुए हैं। इतने लोग जो हैं अपनी नई तरह की लाइफ, इसमें कुछ बंदे तो ऐसे भी होंगे जो पहले वर्किंग थे, लेकिन बहुत सारे लोग, हज़ारों बच्चे नई तरह की अपनी लाइफ स्टार्ट करेंगे। आप सभी को जो भी सिलेक्ट हुए हैं बहुत बहुत बधाइयाँ, आपके परिवार को बहुत बहुत बधाइयाँ हैं। अगर आपकी पहले जॉब नहीं लगी हुई थी, पहली जॉब लगी है, तो एक बहुत ही स्वीट सा टाइम होएगा जब आप जॉब लगोगे तब तक, और जब आप जो जॉब लगोगे बहुत ही सुनहरा आपको वक्त फील होगा, वो है खुशी खुशी का माहौल होगा। तो आपको बधाई, आपके परिवार को बधाइयाँ, और आप जहाँ पर भी हैं उसके लिए डेफिनेटली मेहनत तो की है ना भाई। और हाँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Google form मैंने डलवा दिया है, तो जो भी कैंडिडेट्स हैं जो E one coaching center के साथ अटैच थे, वो उस Google form को ज़रूर फिल कर देना, जो भी अपने Selected candidates हैं, ठीक है। अब मैं बात करूँगा, और जो भी Selected candidates हैं वो भी आगे की बातों को सुनना, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप इम्प्रूव करना चाह रहे हैं, अगले एग्जाम में अपीयर होना चाह रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये बातें आपके काम आएंगी, ठीक है मेरे भाई। तो जो नॉन Selected candidate हैं, मेनली नॉन Selected जिनके लिए मैं बात बोल रहा हूँ, वो हैं जिनके मान लो 265, यहाँ पर मैं जनरल कैटेगरी को लेकर चल रहा हूँ, ठीक है। तो जो बाकी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं, हर एक कैटेगरी के लिए ऐसे लिख के मैं मैसेज नहीं दे दे सकता। आप ये सोच सकते हो कि जो हम, जो भी आपकी कट ऑफ गई है उससे 20 नंबर कम, जो भी लास्ट Selected candidate है उससे 20 नंबर कम या उससे 25 नंबर कम अगर आपके हैं, अगर आप 20 या 25 मार्क्स से रह गए हैं, लास्ट जनरल में मेरे ख्याल 291 वाला सेलेक्ट हुआ है P A, P S A में, तो, तो आपको मैं एक सीधी सीधी बात कहना चाहूँगा। देखो ओलंपिक में जब रेस होएगी तो मान लो पहला हंड्रेड मीटर की रेस मान लेते हैं, पहला उसेन बोल्ट आ गया, दूसरा कोई और आ गया, तीसरा कोई और आ गया, इनको मेडल मिल गए। तो आपको क्या लगता है कि जो चौथा है वो लूज़र है? मान लो उसको मेडल नहीं मिला, वो लूज़र है। उस चौथे तक जाने के लिए भी कितना ज़ोर लगता है? उससे तीन ही आदमी आगे निकले हैं दुनिया में, वो तो चौथा है ना। तो उस चौथे तक जाने के लिए, पांचवें तक जाने के लिए, टॉप एट में आने के लिए जो आठ बंदे ट्रैक पर भागते हैं, उसमें भी ज़ोर तो लगता ही है। ये तो नहीं है ना कि पहले तीन के अलावा बाकी बंदे ऐसे ही लूजर्स हैं, कोई कहाँ से उठ कर आ गया है, उन्होंने मेहनत ही नहीं की। अगर एक बंदा फ़र्स्ट आया है, उसके साथ उसकी लाइन में खड़े होने के लिए भी कुछ ना कुछ मेहनत करनी पड़ेगी। आप ओलंपिक के टॉप एट में नहीं भाग रहे। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ, अगर आपके मार्क्स 265 टू 290 है तो कई बार क्या होगा, बच्चे अपने आप को कम्प्लीटली ही ब्लेम कर लेंगे कि मैं लूज़र हूँ, मेरी किस्मत ख़राब है, ये है, वो है। मेरे भाई, यहाँ तक पहुँचने में भी आपके एफर्ट लगे हैं, आपको पता है, आपको पता है कि नहीं? ठीक है, इससे पहले के जो बच्चे हैं सर, हमारे एफर्ट नहीं लगे हैं। एफर्ट आपके भी लगे हैं, बट कहीं ना कहीं शायद कोई बड़ी कमी आपने छोड़ी है। एटलीस्ट दो सौ पैंसठ, दो सौ सत्तर की रेंज में आपने आना चाहिए था। ठीक है, तो मैं ये कह रहा हूँ कि कट ऑफ़ से बीस पच्चीस मार्क्स जो पीछे बच्चे हैं, उनकी भी मेहनत लगी है। और बाकी कट ऑफ़ के इधर होना उधर होना पंद्रह बीस मार्क्स में कई बार ये भी खेल हो जाता है कि कोई स्ट्रेटजी पॉइंट कहीं पर वीक रह गया, कोई छोटी मोटी वहाँ पर आपने गलती कर दी। छोटी मोटी गलती का मतलब किसी एक सब्जेक्ट को शायद ठीक से हैंडल नहीं किया, तो ही सिलेक्शन होने से बाहर हो जाते हैं। तो मैं क्या कहना चाहूँगा कि जो एक्चुअल में बच्चे सिलेक्ट हुए हैं, मेहनत की है की है, जो इस रेंज में बच्चे हैं मेहनत की है की है, कुछ बच्चे छोटी सी गलती करके यहाँ से यहाँ हो सकते थे सिलेक्शन से आउट, कुछ थोड़ी सी इंप्रूवमेंट करके ना सिलेक्शन होने से सिलेक्शन में जा सकते थे, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं, लास्ट के बच्चे वे हो सकते थे ऐसे। तो आप केपेबल हो, कंप्लीटली ब्लेम मत करना अपने आप को। यू आर कैपेबल, अगर आप यहाँ पर आ रहे हो इस रेंज में, you are worth it. ठीक है, कुछ कमियाँ रह गई भाई, ये तो ऑफकोर्स सच है, कमियाँ रह गई, क्योंकि भले ही कट ऑफ ऊपर गई हो, बंदे तो उन्होंने छत्तीस हज़ार समथिंग सेलेक्ट किए हैं, काफ़ी सारे बंदे सेलेक्ट किए हैं, इस चीज़ के ऊपर बात करेंगे हम, हैं। नेक्स्ट, और आपने किया है, मैं ये नहीं बोलूँगा you can do it, you have done it, है, बस थोड़ी सी और कसर रही है। 2023 के जो एग्ज़ाम हैं बिल्कुल लाइन में लगे हैं मेरे दोस्त, एक दिन दो दिन दुखी हो लो, दोस्तों से बात कर लो, इस गम को निकाल दो कि भाई निकाल दोगा क्या मतलब कह रहा हूँ मैं कि दोस्तों से बात कर लो, हैं, थोड़ी सी दे लो एसएससी को गाली वाली या जो भी आपने करना है वो काम कर लो, डिस्कस कर लो कि यार ये हो गया वो हो गया, थोड़ा सा दुख मना लो। उसके बाद एक दो दिन के बाद देन आप क्या करो, किसी को ब्लेम मत करो, हैं। चीज़ें बहुत ही हैं एसएससी के अंदर, वेटिंग लिस्ट हो सकती है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो अकॉर्डिंग टू जैसी चलनी चाहिए वैसी नहीं चल रही।
बट अपनी मिस्टेक्स को एनालाइज करो, आगे भी हम कॉमन मिस्टेक के ऊपर बात करेंगे और इम्प्रूवमेंट के ऊपर फोकस करो। 2023 में आप कर दोगे। आप सेलेक्ट नहीं हुए, आप फेलियर नहीं हो अगर आप इस रेंज में आ रहे हो तो, ठीक है। इस एग्जाम में फेल हो गए हम बोल सकते हैं, बट आप फेलियर नहीं हो। मेहनत करी है, बढ़िया मेहनत करी है, थोड़ी सी और करेंगे, will do it, ठीक है भाई। मान लो डेड लिफ्ट का कंपटीशन लगा लेते हैं, ज़मीन से वो बार उठाते हैं वेट की, तो मान लो 305 किलो पर बंदे का गोल्ड सिल्वर और वो आ रहा है ब्रॉन्ज, 305 किलो उठाने वाले का ब्रॉन्ज आया है, किसी ने 300 किलो ही वजन उठाया, क्या वो लूज़र है? नहीं, 300 किलो उठाने में भी उसका जोर लगा होगा भैया, बस दूसरे ने 5 किलो ज़्यादा उठा दिया। तो इस सोच से निकलना है, थोड़ी सी सेल्फ एप्रिसिएशन भी ज़रूरी है जब आपने मेहनत की हो कि भाई हाँ मैंने किया है, हाँ मेरा इस बार सिलेक्शन नहीं हुआ, कर सकता था यार, कमी रह गई, थोड़ा सा और इम्प्रूवमेंट हो सकती थी। आ, क्या आपका दुखी होना बनता है? बनता है, बट इतना दुखी होना नहीं बनता कि आप 2023 की प्रिपरेशन में बाधा डाल दो और आग लगनी चाहिए, आग में घी डलना चाहिए। हद है भाई, इतनी मेहनत करी फिर भी इतने बंदे आगे निकल गए, थोड़ा सा और जोर लगाने की बात है, ठीक है मेरे दोस्त, है मेरे छोटे भाई बहन की तरह हो आप, तो दिल छोटा नहीं करना। और एक बात मेरी ध्यान से सुन लो, जिस बंदे को मेहनत करनी आती है, जिस बंदे को मेहनत करनी आती है, मैं गारंटी से बोल सकता हूँ, मैं ये नहीं बोल रहा आपकी गवर्नमेंट जॉब नहीं लगेगी, मैं ये बोल रहा हूँ अगर आपकी गवर्नमेंट जॉब नहीं भी लगी तो जितना गवर्नमेंट जॉब वाले अर्न कर रहे हैं उससे बेहतर अर्न कर सकते हो, बेहतर लाइफस्टाइल भी बना सकते हो ईजीली। अपने देश में इतनी सारी पॉपुलेशन है, इतनी सारी सर्विसेज लोगों को रिक्वायरमेंट है, बहुत सारी चीज़ों की कमी रहती है हमारी सोसाइटी में कि यहाँ पर एक ये और सर्विस होती तो बढ़िया रहता, यहाँ पर एक ये और सर्विस होती तो बढ़िया रहता। तो आप कभी भी लाइफ में फेल नहीं होएंगे अगर आप गवर्नमेंट जॉब के अलावा भी कोई एम बना लेंगे तो, जिसको मेहनत करनी आती है। तो लाइफ को लेकर टेंशन मत लेना, फिलहाल अपने काम पर फोकस करना, ठीक है भाई। नेक्स्ट, अब High cut off के क्या-क्या कारण हो सकते हैं, एक एक करके देखते हैं। देखो कोई एक कारण नहीं होगा, मल्टीपल रीजन होंगे, वो थोड़ा-थोड़ा ऐड कर देते हैं। जैसे अब High cut off का मतलब क्या है, सबसे पहले ये समझते हैं। High cut off का मतलब है कि जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे एक्सपेक्टेड से ज़्यादा, तभी तो हाई कि हम इतना एक्सपेक्ट कर रहे हैं इतनी चली गई, अच्छा यार हाई चली गई, हम दो सौ पैंसठ, दो सौ सत्तर, दो सौ बहत्तर, पचहत्तर हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं उससे ज़्यादा चली गई है। और जो हम एक्सपेक्ट करते हैं वो किस चीज़ के ऊपर एक्सपेक्ट करते हैं, जो नॉर्मली हर साल का जो ट्रेंड है उससे हम डाटा को मैच करते हैं कि अच्छा इतने कैंडिडेट अब की बार इतनी वैकेंसी है, नॉर्मली इतनी वैकेंसी होती है तो इतनी कट ऑफ जाएगी।
है ना। तो जो एक्सपेक्टेड, जो नॉर्मली चलता आ रहा है, उससे अगर कोई चीज़ें चेंज हुई हैं, वो तीन चार चीज़ें मैंने यहाँ पर लिखी हैं जिन्होंने थोड़ा थोड़ा ऐड किया होगा। नंबर वन, हो सकता है कि नॉर्मलाइजेशन जो एक्सपेक्ट की गई है, यानी बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर बताया गया है और बंदे बढ़िया बढ़िया एनालिसिस भी करते हैं यूट्यूब चैनल पर, कट ऑफ के ठीक ठाक आसपास चले जाते हैं बढ़िया प्रेडिक्ट करके। तो जो नॉर्मलाइजेशन एक्सपेक्टेड थी, हो सकता है उससे बड़ी नॉर्मलाइजेशन हो गई हो, ज़्यादा मार्क्स ऐड हो गए हों। मैं जस्ट हाई कट ऑफ का मैं बोल रहा हूँ, अलग अलग रीजन, ठीक है। बट ये तो ऑफकोर्स सबको इम्पैक्ट करेगी भैया, जो अभी सिलेक्शन नहीं लिया, जिसने लिया है वो तो सबके मार्क्स बढ़ने थे, ठीक है, बट उसके कारण मैं कट ऑफ का नंबर जस्टिफाई कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखो, वैकेंसी भी भाइयों ने छत्तीस हज़ार एक रिपोर्ट की है और डीवी में भी कैंडिडेट छत्तीस हज़ार एक बुलाए हैं। अब ये डीवी में यहाँ से मान लो हज़ार दो हज़ार कैंडिडेट भी ऐसे हो गए जो डीवी में क्वालिफाई नहीं हुए, तो एक्चुअल में तो सीटें खाली चली जाएंगी। हज़ार दो हज़ार नंबर तो मैं वैसे नंबर बता रहा हूँ, पता नहीं कितने, तो हो सकता है एक दो नंबर तो इस चीज़ ने भी बढ़ा दी हो, पता नहीं भाई किस चीज़ का कितना इम्पैक्ट पड़ा हो। लेकिन ये भी एक हिसाब से गलती यार, कम से कम चालीस हज़ार सेलेक्ट कर लेते ना, तो इनके यहाँ वेटिंग लिस्ट एसएससी वालों के ऊपर से मतलब ऐसे ऐसे कांड कर रहे हैं, जितनी वैकेंसी है उतने ही बंदों को डीवी में बुला रहे हैं, फिर डिपार्टमेंट डीवी लेगा, एक आधे बंदे निकल जाएंगे। देन जो अवेयरनेस है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है पिछले कुछ टाइम के अंदर। अवेयरनेस मैं क्या बोल रहा हूँ, किस रिगार्डिंग अवेयरनेस इस रिगार्डिंग बढ़ गई है। जब हम कॉलेज में तो थे तो इतना खास पता भी नहीं था कि कॉलेज में SSC CGL नाम का मतलब एग्ज़ाम, मतलब इतना खास बहुत सारे बंदों को नहीं पता था, एक आधे को ही पता था और उसको ये माना जाता था ये बंदा बहुत बढ़िया यार। और मैं कोई बुढ़ा बंदा नहीं हूँ कि मैं बहुत पहले कॉलेज में था ना, दो हज़ार तेरह में पास आउट हूँ मैं। तो तब मेरा एक दोस्त था, उसने सीजीएल का मतलब पेपर दिया था एज होने से पहले ही। हमें ये लगा था यार इसको तो बहुत सारी चीज़ें पता है, मतलब क्या सीजीएल का पेपर होता है, ये होता है, वो होता है। वो बता रहा था इतनी पोस्ट होती है, ये होती है, यार कमाल है यार, हम पीछे रह गए, इसने इतना पता कर लिया, ये पेपर भी देकर आ गया एक बार। अब क्या है, बच्चे बच्चे को मतलब बारहवीं से पहले भी लोगों को पता है, हैं? तो उसके कारण क्या है, हो सकता है कि भाई देखो जैसे कैट का एग्ज़ाम है उसमें दो लाख के करीब कैंडिडेट अपेयर होते हैं और एसएससी में अपने मान लो सोलह सत्रह लाख अपेयर हो रहे हैं, तो फिर भी वहाँ पर क्या है, कैंडिडेट कम है बट फिर भी लेवल उस एग्ज़ाम का ज़्यादा है। वहाँ पर और बेटर स्किल्स मैथ्स की और इंग्लिश की रीजनिंग की होनी चाहिए अगर उसको क्लियर करना है। तो सिर्फ नंबर ऑफ़ कैंडिडेट ज़्यादा होने से कंपटीशन नहीं होता, नंबर ऑफ़ जेन्युइन कैंडिडेट ज़्यादा होने से कंपटीशन बढ़ता है। हो सकता है ना इतनी अवेयरनेस है तो ज़्यादा जेन्युइन कैंडिडेट्स पेपर दे रहे हैं, भले ही जो ओवरऑल जितने कैंडिडेट पेपर दे रहे हैं, क्योंकि जितने कैंडिडेट पेपर देते हैं उससे आधे तो पेपर हॉल तक नहीं जाते, पेपर देने नहीं जाते, फिफ्टी परसेंट के करीब हमारी अटेंडेंस रहती है। एंड नेक्स्ट एक जो चीज़ साफ साफ दिख रही है, देखो ये चीज़ ज़्यादा नॉर्मलाइजेशन हुई है, ये चीज़ भी साफ साफ दिख रही है, ये तो जस्ट मैं बता रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है और हुआ ही होगा, अवेयरनेस बड़ी है, ये भी साफ साफ ही दिख रही है। देन जो रिसोर्सेज हैं अपने, वो बहुत ज़्यादा हो गए हैं। आजकल एक बंदा जो गाँव में बैठा है, ठीक है, जो दिल्ली किसी कारण भी नहीं आ सकता था, किसी बड़े शहर में किसी कारण भी नहीं आ सकता था, आज वो घर बैठे कम फीस के अंदर इंडिया के टॉप टीचर से पढ़ रहा है। अगर मान लो एसएससी के फील्ड में एक सब्जेक्ट के मैं मान लूँ टॉप में 20, 25, 30 टीचर मान लें टॉप के, तो जिस टीचर का उसे समझ में आ रहा है वो उससे पढ़ रहा है। तो अगर वो बहुत ज़्यादा मेहनत करना जानता है, सिर्फ उसको रिसोर्सेज की कमी थी, तो अब वो भी टक्कर में आ गया। पहले वो टक्कर में नहीं था, क्यों? क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर सकता था। तो रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हो गए और अफोर्डेबल हो गए, ठीक है। एक जगह का टीचर पूरे इंडिया में पहुंच रहा है ऑनलाइन एजुकेशन के कारण। तो इस चीज़ ने भी क्या किया होगा, जो नॉर्मली हमारी एक्सपेक्टेड जो चीज़ें हैं वो साल दर साल बढ़ रही हैं, साल दर साल धीरे धीरे बढ़ रही है। और कोरोना के बाद से ऑनलाइन एजुकेशन बढ़ा है, तो रियल इम्पैक्ट दिखने में एक दो साल तो लगता ही है चीज़ों का, एक दो तीन चार साल सही है, ठीक है। तो हो सकता है इन सारे कारणों के कारण थोड़ी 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 करके जो कट ऑफ है वो 20 नंबर का टोटल गैप उसने कवर कर लिया होगा, तो 20 नंबर वो ज़्यादा आ रही, ठीक है मेरे भाई। तो ये तो जस्ट आपके मन में जो कि ये कॉम्पिटिशन ये वो ये वो, तो ये सारी चीज़ें मैंने बताई उस दुविधा को शांत करने के लिए। एक आधे और भी फैक्टर रहे होंगे शायद मेरे से मिस हो गए हों। देन कुछ कॉमन मिस्टेक्स जो बच्चे करते हैं भाई, एक बार मोटी मोटी उन चीज़ों पर बात कर लेते हैं। नंबर वन कॉमन मिस्टेक तो ये है कि भैया बच्चे मेहनत नहीं करते कई, तो मैं उनकी बात नहीं कर रहा। अगर मान लो एक बंदा मेहनत ही नहीं कर रहा, उसको मैं क्या मिस्टेक बताऊं कि तुम ये मिस्टेक कर रहे हो जिसके कारण तेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा, तो वो तो वही मिस्टेक कर रहा है कि वो उतनी मेहनत नहीं कर रहा। मैं उनकी कॉमन मिस्टेक की बात कर रहा हूँ जिन्होंने ठीक ठाक नंबर लिए उसके बावजूद भी सिलेक्शन नहीं हुआ, मेहनत करी है, ठीक है। ये लेस देन 265 होंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि इन्होंने मेहनत नहीं करी, हो सकता है कोई बड़ी कमी छोड़ दी हो एक आधे बंदे के। मान लो 260 भी आए हैं, वो भी ठीक ठाक स्कोर है, 250 सौ के मेहनत तो करके ही आएगा, तो हो सकता है कोई बड़ी कमी छोड़ दी हो, ठीक। तो जैसे सबसे बेसिक चीज़, मैं सिर्फ सीधी आम भाषा, सीधी स्ट्रेट कम शब्दों में समाप्त करने की कोशिश करूंगा। सबसे सीधी बात, सिलेबस किया, उस सिलेबस को रिवाइज करने के लिए नोट्स बनाए हैं, या फिर क्विक रिवीजन पॉइंट्स बोलता हूँ मैं मैथ के अंदर, ये चीज़ें बनाई। इन दोनों चीज़ों को, इन नोट्स से क्या होता है, सिलेबस के अंदर क्या होता है, सिलेबस के अंदर थ्योरी होती है, मैथ्स के अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, हैं, बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं, और नोट्स में सिर्फ और सिर्फ कंसेप्ट्स हैं। तो कंसेप्ट्स को रिवाइज करना थोड़ा ईजी है, हैं। आप दो दिन में पूरा मैथ रिवाइज कर सकते हो, और सिलेबस को पूरे को रिवाइज करने में, सारे टॉपिक को रिवाइज करने में ज़्यादा टाइम लगता है। तो ये जो चीज़ है इसके मल्टीपल रिवीजन है, जहाँ से भी आप पढ़ रहे हो, मान लो आप मेरे से पढ़ रहे हो, तो क्या मेरी वीडियोस को दो बार तीन बार देखा, सारे लेक्चर्स को? अगर उनको दो बार तीन बार नहीं देखा तो एटलीस्ट पीडीएफ को चार पांच बार किया।
कई बार बच्चों को क्या फील होता है, आजकल रिसोर्सेज इतने ज़्यादा हैं, ओवरडोज हो गई है कि एक बार एक पीडीएफ को कर लिया तो उनको ये लगता है कि ये पीडीएफ तो मैंने कर ली, अब मैं दूसरी पीडीएफ की तलाश में निकलूं, ये भी मैंने कर ली, अब मैं तीसरी पीडीएफ, तीसरी बुक की तलाश में निकलूं। मेरे भाई, आपकी कोई फोटोग्राफिक मेमोरी है जो आप एक बार में एक चीज़ को करके उसको हाथ ही नहीं लगाना चाह रहे दोबारा? ये गारंटी है आप किसी चीज़ को एक बार करोगे, उसके बाद दोबारा करोगे तो आप सीखोगे, तीसरी बार करोगे तो और ज़्यादा सीखोगे, चौथी बार करोगे तो और छोटी-छोटी बातें सीखोगे। अगर आपको छोटी-छोटी बातें सीखनी है तो सेम चीज़ को बार-बार करना पड़ेगा ना। बहुत बेसिक सी बात है, बट कैंडिडेट्स मिस कर रहे हैं इस चीज़ को। ये बोलते हैं repetition is the mother of, यही है, repetition is the mother of education. या एक सेइंग है कि बार बार रिपीट करने से बेटर एजुकेट हो पाता है बंदा। मैं रटने की बात नहीं कर रहा, जब बार बार एक चीज़ के ऊपर सोचते हैं तो हम बेटर समझ पाते हैं उस चीज़ को। एक्सपीरियंस्ड बंदा किसे बोलते हैं? तो बहुत सालों से एक ही काम कर रहा हो, वो बहुत सालों से सेम चीज़ को रिपीट कर रहा है ना। मैं खुद आज के दिन इम्प्रूव हो रहा हूँ मैथ्स में ही, अपने ही सब्जेक्ट में, इतने साल लगा लिए, फिर भी धीरे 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 और क्लैरिटी आ रही है, और क्लैरिटी आ रही है चीज़ों को लेकर, ठीक है। तो इन चीज़ों के मल्टीपल रिवीजन सेम कंटेंट के, और भैया मॉक टेस्ट देकर स्ट्रेटजी बनाई कि नहीं, परफेक्ट स्ट्रेटजी बहुत सारी वीडियो मैंने आपको डाली है, ठीक है। और एन एफ प्रैक्टिस मॉक्स के थ्रू एन एफ प्रैक्टिस और स्ट्रेटजी हुई कि नहीं, इनके ऊपर डिटेल में बात नहीं करूँगा। ये काम है हुआ कि नहीं, कम से कम तीन चार बार सिलेबस और मान लो सौ के करीब मॉक्स आप मान लो, ये दिए कि नहीं, आज के दिन रिक्वायरमेंट है इनकी, कुछ फ़ी पे करो, ऑनलाइन मॉक टेस्ट के प्लेटफॉर्म पर सैकड़ों मॉक्स मिल जाते हैं। तो वही मैं बोल रहा हूँ ना, चीज़ें एकदम से अवेलेबल हो गई। पहले तो ऑफलाइन देते थे मॉक बुक के ऊपर, तो दिए कि नहीं लोग दे रहे हैं। पहला स्टेप यहाँ, यहीं पर तो गलती नहीं कर दी, सबसे बेसिक स्टेप है, हैं? सेम कंटेंट के मल्टीपल रिवीजन नहीं मारते, ये मारना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हर एक बार सेम कंसेप्ट को नए नज़रिए से हर एक बार नहीं सीखना, स्टार्टिंग में एक बार दिमाग में बहुत ही अच्छे से कंसेप्ट बैठाना है, फिर प्रैक्टिस के लिए जाएंगे, फिर वो मजबूत होएगा। ये नहीं है कि एक कंटेंट को एक बार ही किया, एक ऐसा कंटेंट जो पूरे सिलेबस को, जो एग्जाम रिलेवेंट है, जो सारे सिलेबस को कंप्लीट करता है, कंसाइज है, एक स्ट्रक्चर में है, इसको बार बार करना ज़रूरी है कि भैया ये इससे बाहर सिलेबस आएगा नहीं, ये बढ़िया स्ट्रक्चर में है ताकि हमारे दिमाग में बैठ जाएगा, हैं, रिलेवेंट चीज़ें हैं इसके अंदर, ये नहीं है कि इससे बाहर नहीं आएगा तो इरिलेवेंट चीज़ें डाल दी। ऐसे सिलेबस को तीन बार, चार बार, पांच बार करना ज़रूरी है दोस्त, उसके बिना नहीं बनेगी बात।
और अगर तीन, चार, पाँच बार किसी चीज़ को करना चाह रहे हो तो क्या इरिलेवेंट पढ़ने का टाइम है आपके पास? नहीं है। और बढ़िया से चीज़ें दिमाग में बैठानी है तो चीज़ें स्ट्रक्चर्ड होनी चाहिए कि नहीं, बढ़िया तरीके से अरेंज्ड, ताकि चीज़ों की जो जगह है वहाँ पर जाकर दिमाग में बैठ जाएँ, उस वे में जाकर दिमाग में बैठ जाएँ। क्लियर है? Getting me? Time waste on irrelevant material. मैंने बताया जब किसी चीज़ को पाँच बार करने से सिलेक्शन हो रहा है तो इरिलेवेंट चीज़ों को पढ़ोगे तो पाँच बार कर पाओगे, सिलेबस ही इतना बड़ा हो जाएगा, आप एक बार में ही सांस फूल जाएगी। ठीक है? देन कहीं ना कहीं हो सकता है स्ट्रेटजी वीक रह गई हो आपकी, किसी एक पोर्शन में वीक रह गई हो। जैसे इस चीज़ को भी वीक स्ट्रेटजी बोलेंगे कि कंप्यूटर के ऊपर उतना ध्यान नहीं देना। इसको जनरली लक से बंदे ये बोल रहे हैं कि इस बार ये लक फैक्टर है, कुछ स्टूडेंट सोच रहे हैं ये लक फैक्टर है कि भाई कंप्यूटर में फेल हो गए, मेरे इतने ज़्यादा मार्क्स थे। या फिर टू बी ऑनेस्ट मेरे को एक बात बताओ, ये लक की बात है या फिर स्ट्रेटजी की बात है कि हमने पहले ही उसके ऊपर ध्यान देना था? तो मैंने वीडियो भी बनाई थी, एक टीचर को लाकर उसका कोर्स निकलवाया था, मैंने कोई पीडीएफ नहीं दी। हमें पहले ही ध्यान देना था कि अगर अच्छा इसमें सेलेक्ट नहीं हुए तो वो इसको चेक ही नहीं करेंगे, एक हिसाब से मैटर ही नहीं करेगा। तो ज़रूरी नहीं आप इसी स्ट्रेटजी के कारण फील हुए कि अब तक कहाँ पर किस चीज़ को आपने ज़्यादा इंपॉर्टेंस वाली चीज़ को कम इंपॉर्टेंस दे दी, कहाँ पर, वो आपको देखना पड़ेगा, अपनी एनालाइज मिस्टेक एनालाइज करनी पड़ेगी। ठीक है मेरे भाई, तो इस वीडियो के अंदर मैं इतना ही कहना चाह रहा था। मेरे ख्याल सारी बातें हमने कवर कर दी हैं। ठीक है, और दैट्स ऑल. तो अभी लगो अपने 2023 के लिए और आगे अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर और बढ़िया बढ़िया चीज़ें, सीरीज़ तो हमने टीसीएस की चलाई हुई है, आगे भी और भी बढ़िया बढ़िया चीज़ें अभी मैं लेकर आऊँगा, जिस जिस तरीके में हेल्प की जा सकेगी करेंगे भाई हम। ठीक है, ऐसे ही आगे मन थोड़ा सा हल्का हुआ आपका, हम्म, तो एक दो दिन है कुछ टाइम तक आपका मन दुखी रहेगा, दुखी होना भी बनता है, मेहनत की है तो। फिर भाई साहब जोर से लग जाओ, ये सोचो कि अच्छा इतनी मेहनत के बाद सिलेक्शन नहीं हुआ तो कोई तो है जो ज़्यादा मेहनत कर रहा है इससे, कहीं ना कहीं कमी रह गई चीज़ों में, कहीं ना कहीं स्ट्रेटजी में, किसी पोर्शन में कमी रह गई, सिली मिस्टेक्स कर दी, क्या कर दी, आप एनालाइज करो, मॉक टेस्ट तो उसको एनालाइज करो। मैंने वीडियो भी डाल रखी है ऑनलाइन, एक इक्कीस मिनट की शायद वीडियो है, guaranteed plan to increase marks in mocks, उसे आप देखना। ठीक है, उसको दूर करो। दूसरे लोग वो कर पा रहे हैं, बहुत सारे छत्तीस हज़ार कैंडिडेट है जिन्होंने वो किया है, तो आप क्यों नहीं कर सकते? मेहनत आपने की, आप इच्छुक हैं, कर पाओगे। ठीक है दोस्त, ठीक है भाई, नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ।